हेलो फ्रेंज आइम इता बिश्णोई ये ब्यूटिफुल प्लांट डॉलर प्लांट कहते हैं या इसको हम लोग पैनी वट भी कहते हैं ये बहुत ही खुबसूरत लगता है और बहुत तरीके से ग्रोव करता है इसको मैंने पानी में ग्रोव किया हुआ है और आज हम लोग leka balls में grow करेंगे और ये एक और तरीका है जिसमें मैंने मिटी में grow किया है simple potting soil में और हम लोग कुछ और भी देखेंगे जो plants हम लोग hydrophonically leka में या फिर खाली पानी में भी grow कर सकते हैं आईए शुरू करते हैं कि penny what को हम लोग कैसे grow करेंगे leka balls में leka balls simple clay balls होती है यह आपको online भी मिल जाएंगी clay balls इनको क्या करते हैं clay को simple balls बनाके bake कर देते हाई temperatures पे और यह बहुत हल्की होती है साथ में यह aeration के लिए इसमें कुछ holes भी होते हैं और इसमें nutrient कुछ भी नहीं होता खास मगर इसमें PHP इसका neutral होता है यह इसका positive point है तो हर type की plants आप इसमें लगा सकते हैं थोड़ा पानी moisture absorb करके रखता है और plants की जो roots होती है बहुत अच्छे से इसमें grow करती है बस पानी थोड़ा add करते जाएं और beach-peach में इसको थोड़ा clean भी करते जाएं करीब 15-20 days में एक बार और तब तक यह बहुत अच्छे से semi-hydrophonically grow करेगा leka balls में वैसे खाली पानी में भी यह बहुत अच्छा करता है क्योंकि यह penny watt का जो plant होता है यह ponds में grow करता है बहुत moisture पानी like करता है अगर इसको आप बिना hole वाले container में लगाएंगे तब भी यह बहुत अच्छा करेगा क्योंकि पानी drain नहीं होगा पानी हमेशा roots के लिए available रहेगा और यह flowering होती है इसमें दिखाती हूँ छोटे-छोटे यह flowers निकलते हैं इन में और इनी से इनकी seeds बनके growth होती है और वैसे यह roots से भी multiply करते रहते हैं थोड़ा सा plant लेके आएंगे यह पूरी जगे आपके फैल जाएगा इसको मैंने दो-तिन दिन से ऐसी grow कर गए थे lawn में तो इनको निकाल के खाली ऐसे पानी में रखा हुआ है और पानी में यह grow कर चुके इनकी roots देखे कितनी well developed हो गई है इसको रखे वे करीब एक हफता हो गया है अब हम लोग क्या करेंगे इसमें हम लोग थोड़े से यह simple DIY container में ने लिया है और plastic का used container इसमें पहले हम लोग थोड़े लेका बॉल्स डालते हैं नीचे और बस इसमें डालने के बाते हैं लोग कुछ penny water के plants simple ऐसे रख देंगे और यह धीरे धीरे इसी में पूरा growth पकड़ देंगे और इसमें बाती में यह लेका बॉल्स भर देंगे अब इसमें हम लोग ने लेका बॉल्स भर दी हैं अब इसमें पानी कुछ डाल देंगे बहुत जादा पानी डालने के जरुवत नहीं है यह यहां तक मैंने भरा है और यह इसी में ही develop होते रहेंगे और बहुत खुबसूरत लगेंगे जब अच्छी इनकी ग्रोथ हो जाएगी मैं आपको कुछ इसके टाइम लैप्स के साथ दिखाऊंगी कि कितनी अच्छी इसमें ग्रोथ हो गई है आए और भी कुछ प्लांट्स देखते हैं जो हम लोग हाइड्रोफॉनिकली ग्रोथ कर सकते हैं पानी में माईट्स दिखे कंगे जब श्योंकि समगे की v Akt 7CR और या फिर ऑनको पानी में भी रहने सकते हैं मनी में प्लांट्स प्लांट्स के साथ ग्रोविये यह हैं यह च्छी इसपनस हम लोग कर सकते लिए प्लांट यहकर प्लांट्स इस्नी बहुत ग्रोथा यह ये drasena का plant है, इसमें भी बहुत अच्छी growth हो गई है, ये हम लोगा singonium है, ये भी आफ पानी में grow करके फिर soil में shift कर सकते हैं, और ये हम लोगा सबसे favorite plant है, wanderingjew ये भी पानी में grow किया हुआ है, तो इतने सारे plants आफ ग्रो कर सकते हैं पानी में, जरूर लगाएं पानी में और इजी है इसका ग्रो करना इसके अलावा एक दिखाना भूल गई मैं आपको यह है यह है पुर्पल हाट कई दिनों से लगा हुआ ही देखिए कितनी अच्छी रूटिंग वही है इसमें ब्राइट लाइट में रखूंगे अभी अंदर रखवा है इसलिए लाइट पूर्पल है नहीं तो पूरा पूर्पल हो जाएगा और यह वाला एक बोट प्लांट है अगर आपको और भी प्लांट के बारे में इंफोर्मेशन चाहिए तो आप मेरा चैनल विजिट कर सकते हैं और सब्सक्राइब थैंक्स फॉर वाचिंग